नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। आज हम लोग बनाएंगे मोटे पोहे की नमकीन। मोटे पोहे की वैसे तो नॉर्मली आलू पोहा बनती है। एक्चुअली ये जो रेसिपी है ना, मोटा पोहा से नमकीन बनाने की रेसिपी, ये मैंने मेरे फ्रेंड से ली हूँ। एक्चुअली वो क्या करती थी, कभी कभी उसको ना कुछ चटपटा खाने का मन करता था ना, तो वो क्या करती थी, इस तरह से उसके घर में मोटा पोहा रहता था, पतला पोहा नॉर्मली नहीं रहता था, मोटा पोहा ज्यादा रहता था, तो मोटा पोहा से नमकीन बनाती थी और उसकी ही रेसिपी आज मैं बनाऊंगी। तो चलिए कैसे बनाते हैं हम लोग ये मोटे पोहे से नमकीन, तो जानते हैं। मोटा पोहा की नमकीन बनाने के लिए मैंने एक प्लेट के करीब मोटा पोहा ली हूँ। आप चाहे तो ज्यादा या कम भी ले सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, इसी तरह से नमकीन, मूंगफली की नमकीन जो है ना, वो मैंने बनाई हूँ, मेरे चैनल में है, आप देख सकते हैं। और उसका जो लिंक है ना नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं मोटा पोहा से नमकीन।
नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग गैस में कढ़ाई रखे हैं। कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर लें। गर्म कढ़ाई में तेल डालना है, कम से कम 1 से 2 टेबल स्पून के करीब तेल डालें और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दें। तेल हमारी अच्छी तरह से गर्म हो गई है। तेल में ही ये हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा डालें। इसमें ही कम से कम 1 टेबल स्पून के करीब ये मूंगफली है, मूंगफली को डालें। मूंगफली को आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है नमकीन में, तो ये नहीं डालें। और मूंगफली को ना अच्छी तरह से भून ले। देखिए इस तरह से भूनना है। मूंगफली जो है ना हमारी अच्छी तरह से भून गई है, देखिए तड़कने लग गया है। उसके बाद में क्या करेंगे, इसमें ही हरी मिर्ची डालेंगे। इसमें ही बारीक कटी हुई हरी प्याज डालें। प्याज और हरी मिर्च को अच्छी तरह से भून लेना है हमें। प्याज और मिर्ची जो है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। उसके बाद में इसमें ही हल्दी पाउडर डालें। हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर है, इन्हें डालें। इसमें ही स्वादानुसार नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही हम लोग डालेंगे ये बारीक कटी हुई हरी धनिया है, हरी धनिया को डाल दें, इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहे तो इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। हरी धनिया डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से पका लें इन्हें। उसके बाद में इसमें ही ये मोटा पोहा है, ये देखिए आप देख सकते हैं, पतला पोहा नहीं, ये मोटा पोहा है, तो ये मोटा पोहा को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करते हुए लो मीडियम गैस में हमें इन्हें ना कम से कम 3 से 4 मिनट अच्छी तरह से पका लेना है।
3 से 4 मिनट हो गया है। हमारी जो पोहा है ना, ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये देखिए भून गया है। देखिए हल्का सा ब्राउन कलर आ रहा है। इस स्टेज में आने तक इन्हें अच्छी तरह से भूनना है, तभी आपकी जो पोहा है ना एकदम क्रिस्पी और नमकीन एकदम चटपटा बनेगा।
बनेंगे।
भूरा हो गया है, अच्छी तरह से पक गया है। देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है इसका कलर भी, देखिए हल्का सा भूरा हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, हमको इसमें पानी डालना है, लेकिन पानी बहुत ज्यादा नहीं डालना है। बस इस तरह से हाथ में थोड़ा सा लेना है और स्प्रिंकल करना है, देखिए इस तरह से। और पानी डालने के बाद में फिर से हमें इन्हें पकाना है।
इसी तरह से कम से कम 1 से 2 बार करेंगे हम। ये इसलिए हम लोग कर रहे हैं क्योंकि ना हमारी जो ये पोहा है ना ये अच्छी तरह से पकना चाहिए, मतलब कि एकदम क्रिस्पी बनना चाहिए, इसलिए हम लोग ये पानी स्प्रिंकल कर रहे हैं। पानी छिड़कने के बाद में इन्हें फिर से कम से कम 2 से 3 मिनट लो मीडियम गैस में पका ले, अच्छी तरह से मिक्स करते हुए। याद रखिए इन्हें लगातार मिक्स करते जाना है, नहीं तो क्या होगी आपके जो पोहा है वो नीचे से जलने लगेगी और इसका टेस्ट ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, पूरी तरह से बिगड़ जाएगी। तो ये देखिए ये हल्का सा वाइटनेस आ रही है, मतलब कि जिसमें भी वाइटनेस आ गया है वो हमारी पोहा जो है ना वो अच्छी तरह से पक गई। तो 2 मिनट हम फिर से इन्हें अच्छी तरह से पका लेंगे। हो गया है। उसके बाद में हम लोग थोड़ा सा फिर से पानी को स्प्रिंकल करेंगे। देखिए इस तरह से, बहुत ज्यादा पानी ना डालें, थोड़ा सा ही डालें। देखिए इस तरह से कम से कम 1 टेबल स्पून के करीब पानी डालना है। पानी को इस तरह से स्प्रिंकल कर ले और फिर से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें फिर से हम लोग 2 मिनट पका लेंगे। 2 मिनट हो गया है। हमारी जो पोहा है ना दूसरी बार भी पानी छिड़क के हम लोग अच्छी तरह से पका लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे अंदर से ही क्रिस्पी हो रही है। जैसे हम पकोड़े के कैसे लो गैस में पकाते हैं तो कितना अच्छी तरह से क्रिस्पी होती है ना, बिल्कुल उसी तरह से ये भी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पकाने से ये भी अच्छी तरह से क्रिस्पी होती है और एकदम मार्केट में मिलती है ना, बिल्कुल उस तरह से पोहा जो है ना वो बन जाती है। ये फिर से एक बार पानी स्प्रिंकल करेंगे। तो इस वक्त थोड़ा सा कम पानी स्प्रिंकल करें। पानी स्प्रिंकल करने के बाद में हम लोग फिर से 3 मिनट अच्छी तरह से पका लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ना हल्का ब्राउन कलर आ गया है। इस स्टेज में आने तक ये पोहे को ना अच्छी तरह से भून लेना है। उसके बाद में क्या करें, इन्हें थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए मैंने क्या की हूँ, ये थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ। आप चाहते हैं ये जो चाट मसाला है ना इन्हें पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैं ये डाल रही हूँ। तो ये थोड़ा सा डालें हाफ टेबल स्पून के करीब और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में क्या करना है, गैस को बंद कर दें और इन्हें हम गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे खाने के लिए।
इस तरह से बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा पोहे की नमकीन बनाए खाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। मैं थोड़ा टेस्ट करती हूँ कैसा है, तो जरूर ट्राई करें।